Hello guys, welcome back to your YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पर लेके आए आप सभी के लिए भाई साहब ये 22 फरवरी के हिंदी का पेपर है। आप इसे तैयार कर लीजिएगा, आप इसे तैयार कर लीजिएगा और इसको तैयार करके ही जाना है आपको अपने एग्जाम देने के लिए। और मैं आपको आपको तीन सेट में देने वाला हूँ। आपका एक ये सॉल्व है, ठीक है ना, ये आपका मतलब ऑब्जेक्टिव और चीजें मैं यहाँ पे सॉल्व करा दूंगा। बाकी जो आपका दो आएगा वो पूरा पूरा सॉल्व रहेगा पेपर। और कल मैं आपको तीन दूंगा। मैंने आपसे कल प्रॉमिस किया ना था, था ना कि आज मैं तीन दूंगा, कल आपको तीन दूंगा, तीन दूनी छह, और इतने आपका काम हो जाएगा। जाके छापिएगा, यही क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएंगे, सेम टू सेम आपके पैटर्न पे आने आने वाले हैं। तैयार कर लीजिएगा एकदम। आपके 22 फरवरी का बिल्कुल पेपर है और 100 में 100 जो पक्का है। अगर आप ये भी पढ़ते चले जाओगे तो आपको हो जाएगा। बहुत ज्यादा भटकना नहीं है, बहुत ज्यादा कुछ करना नहीं है, क्योंकि मैं आपको पूरा पूरा पेपर ही देता हूं, इसलिए मैं पूरा पूरा आपके लिए पेपर ही लाता हूं। लाता हूं नहीं, कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। और आई हम्बल रिक्वेस्ट यू भाई साहब, आई हम्बल रिक्वेस्ट यू, गुरु जी भीख मांग रहे हैं, भीख ही मांग रहे हैं यार। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो यार, I humble request you, channel को सब्सक्राइब कर लो यार। और आज जो टारगेट है आपका आठ लाख का, उसको यार करवाइए यार, अच्छी कुछ भी हो जाए आपका चैनल आपको करवाना है। अभी इसके बाद बायोलॉजी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, इंग्लिश है, सब तोड़ेंगे गुरुजी, छोड़ेंगे नहीं तोड़ेंगे गुरुजी। पेपर कोड सर तीन सौ दो डी यू है आपका, हिंदी का ये पेपर है सर। सौ नंबर का सर क्या रहेगा, पूर्णांक रहेगा। सौ में से केवल आपको तैंतीस नंबर सर पास होने के लिए चाहिए सर, तैंतीस सर पास होने के लिए चाहिए। और चकुआ वाला एकदम पेपर एकदम कतई जहरीला वाला गुरुजी, अरे गुरुजी एकदम क्या हमारा अट्ठानवे आएगा? बिल्कुल यार निन्यानवे आएगा, अट्ठानवे के चक्कर में क्यों पड़े हैं। समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का सर आपको मिलने वाला है। टाइम सर तीन घंटे पंद्रह मिनट का मिलेगा, सेम टू सेम पैटर्न पर आपका रहेगा, क्योंकि आप बहुत कमेंट कर रहे थे सर किस पैटर्न पर रहेगा, सेम टू सेम आपका पैटर्न पर रहने वाला है। यहाँ पे देखेंगे प्रारंभ के जो आपको पंद्रह मिनट मिलेंगे प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए सर क्या रहेंगे, निर्धारित रहेंगे। और इस पत्र में टोटल दो खंड है और दोनों खंडों के सभी प्रश्नों का उत्तर देना सर क्या रहेगा आपके लिए अनिवार्य रहेगा, बोलो तो आवश्यक रहेगा, ठीक है ना। सबसे पहले सर बात करेंगे हम लोग यहाँ पे खंड क की। तो जो सर खंड क रहेगा यह आपका पचास अंकों का रहेगा, जिसमें आपका दस बहुविकल्पी रहेंगे, एक पद्यांश रहेगा, एक गद्यांश रहेगा, दो जीवन परिचय रहेंगे, एक कवि और एक लेखक का, कहानी का सारांश रहेगा और रहेगा सर आपका खंड काव्य, ठीक है। पहले का प्रश्न है, प्रताप नारायण मिश्र द्वारा संपादित पत्रिका है। जो प्रताप नारायण मिश्र द्वारा संपादित पत्रिका का नाम सर क्या है? ब्राह्मण है। सर क्या है? ब्राह्मण है। मैंने पूरा नोट करके रखा है। अभी मैं आपको क्या करवाता हूँ, इसका पूरा पूरा सोल्यूशन भी मैं आपको करवा देता हूँ बहुत अच्छे तरीके से। आपको टेंशन नहीं लेना है यार, टेंशन नहीं लेना है आपको, ठीक है ना, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। चलिए अब देखिएगा यहाँ पे आनंद कादम्बिनी किसकी है, तो लिख लीजिए आनंद कादम्बिनी किसकी है? बद्रीनारायण चौधरी प्रेम घन की है। किसकी है? बद्रीनारायण चौधरी प्रेम घन की है। बद्रीनारायण चौधरी सर प्रेम घन की है। मैं इसमें पूरा सॉल्व करवा दे रहा हूं इसीलिए, ठीक है ना। और यहाँ पे देखिएगा अगला है हिंदी प्रदीप किसकी है? बालकृष्ण भट्ट की है सर। बालकृष्ण, बालकृष्ण।
भट्ट की है सर। बालकृष्ण भट्ट के नोट कर लीजिए। दिनमान सर किसकी है? दिनमान सर किसकी है? तो दिनमान है अज्ञेय की है। किसकी है सर? अज्ञेय की है। नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, पेपर में आएगा कल आपके 22 फरवरी की। आनंद कादम्बिनी सर किसकी? पंडित बद्रीनाथ चौधरी, प्रेमघन, हिंदी प्रदीप, बालकृष्ण भट्ट, ब्राह्मण पंडित प्रताप नारायण मिश्र। दिनमान किसकी सर? अज्ञेय की रचना है, अज्ञेय की रचना है। स्क्रीनशॉट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, पेपर में आएगा, छापना है आपको, ठीक है। अगला यहाँ पे है रामचंद्र शुक्ल की रचना है सर। रामचंद्र शुक्ल की जो रचना है त्रिवेणी है। रामचंद्र शुक्ल की रचना सर क्या है? त्रिवेणी है। तो साहित्य लोचन किसकी है सर? श्याम सुंदर दास की। श्याम श्याम सुंदर दास, सुंदर दास की, नोट कर लीजिए। साहित्य लोचन किसकी है सर जी? श्याम सुंदर दास की। साहित्य सहचर सर किसकी है? नोट कर लीजिए, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की। एकदम चपुआ वाला प्रश्न है, पूरा पूरा मैं खोल के इसमें दे रहा हूं आपका बहुविकल्पी, यहीं से आएगा पूरा पूरा छापने के लिए। आलोचक की आस्था डॉक्टर नगेंद्र की सर, डॉक्टर नगेंद्र की है। डॉक्टर जो नगेंद्र है, नगेंद्र है, उनकी सर क्या है? आलोचक की आस्था है सर, आलोचक की सर आस्था है। कर्मभूमि किस विधा की रचना है सर? कर्मभूमि जो है यह किस विधा की रचना है? तो कर्मभूमि है यह प्रेमचंद्र की सर। क्या है? प्रेमचंद्र की। कर्मभूमि सर प्रेमचंद्र की है, नोट कर लीजिए। कर्मभूमि की किसकी सर? प्रेमचंद्र की है। और यह क्या है सर जी? उपन्यास है, नोट कर लीजिए। कर्मभूमि प्रेमचंद्र की है, यह एक सर जी क्या है? उपन्यास है सर। क्या है सर? उपन्यास। एकदम छापने वाला प्रश्न है, छापने वाला प्रश्न है। अगला यहाँ पे प्रश्न है सर, भाग्य और पुरुषार्थ सर लेखक कौन है? भाग्य और पुरुषार्थ सर लेखक कौन है? भाग्य और सर पुरुषार्थ के लेखक कौन है? तो भाग्य और पुरुषार्थ के जो लेखक है सर जी वो है आपके जैनेन्द्र कुमार। कौन है? जैनेन्द्र कुमार सर भाग्य और पुरुषार्थ के सर लेखक का नाम है, नोट कर लीजिए। अगला है महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित पत्रिका है सरस्वती। सरस्वती किसके द्वारा संपादित पत्रिका है? महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा एक सर संपादित पत्रिका है, ठीक है, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए एकदम। अगला यहाँ पे आपका पद्मावत, पद्मावत काल की रचना है, पद्मावत काल की रचना है, पद्मावत काल की रचना है, किस काल की रचना है? भक्ति काल की। इसके रचनाकार कौन है? मलिक मुहम्मद जायसी, मलिक मुहम्मद मुहम्मद जायसी। जो मलिक मोहम्मद जायसी है यह पद्मावत रचना के क्या है? रचनाकार है। और यह किस काल की रचना है सर? भक्ति काल की रचना है सर, भक्ति काल की रचना एकदम पेपर में छापने वाला प्रश्न है, छाप दीजिएगा, पेपर में छापने वाला प्रश्न है, छाप दीजिएगा सर, छाप दीजिएगा, ठीक है।
सरोज स्मृति के रचयिता कौन है सर? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। सरोज स्मृति के रचयिता कौन है सर? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला में है, निराला है। किस सन में सर इसका प्रकाशन हुआ था? 1935 ईस्वी में सर इसका प्रकाशन हुआ था। नोट कर लीजिए। सरोज स्मृति के रचयिता कौन है सर जी? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है और इसका प्रकाशन 1935 ईस्वी में हुआ था। नोट कर लीजिए। नोट कर लिए कि नहीं? नोट कर लिए कि नहीं? अगला है, अगला यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन छायावादी कवि नहीं है? कौन छायावादी कवि नहीं है? जयशंकर भी छायावादी कवि है, महादेव वर्मा भी है, सुमित्रानंदन पंत है, लेकिन नागार्जुन छायावादी कवि नहीं है। तो किस वादी कवि भैया? अरे गुरुजी, प्रगतिवादी कवि हैं। प्रगतिवादी सर कवि हैं, प्रगतिवादी सर कवि हैं। नोट कर लीजिए, नोट कर लिए, प्रगतिवादी कवि है सर। नोट कर लिए कि नहीं? एक बार से बच्चे कमेंट बॉक्स में छापेंगे। जी सर, नोट कर लिया मैंने। अगला है यहाँ पे, निम्नलिखित में से रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस में रचना की है? रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस में रचना की है? तो जो भूषण थे भैया, भूषण थे, ये रीतिकाल में रचना अपना किया है। रीतिकाल में रचना इन्होंने अपना किया है। तार सप्तक के संपादक थे, तार सप्तक के सर संपादक थे, तो कौन थे? अज्ञेय थे सर। तार सप्तक के सर संपादक थे, अज्ञेय जो थे सर, तार सप्तक के क्या थे सर? संपादक थे। नोट कर लीजिए कि नहीं? नोट कर लिए कि नहीं? एक बार से बच्चे कमेंट बॉक्स में छापेंगे, नोट कर लीजिए, कर लिए कि नहीं? ये पेपर बहुत ही सर इंपॉर्टेंट है और आपके पेपर आएगा एग्जाम में तो आपको क्या करना है सर? छापना है केवल। क्या करना है सर? छापना है केवल, और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अब आपको दिखाई दे रहा है ना क्लियर, एकदम क्लियर विजिबल है ना यहाँ पे। चलिए अगला सर यहाँ पे आपका क्या आएगा सर? गद्यांश आएगा सर। ये गद्यांश तैयार कर लीजिए, बार बार रिपीटेड, पता नहीं कितनी बार मैंने ये गद्यांश आपको कराया है, बार बार रिपीटेड गद्यांश है। ये गद्यांश आपको पता होना चाहिए। दिए गए गद्यांश पर आधारित इनकी प्रश्नों का उत्तर दीजिए सर। दस नंबर का सर है यहाँ पे, है क्या? जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तदात्म प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियां नित्य प्रातःकाल भुवन को अमृत से भर देती हैं, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी क्या है? अमर है। इतिहास के अनेक उतार चढ़ाव पार करने के बाद भी राष्ट्र निवासी जन नई उठती लहरों के साथ आगे बढ़ने के लिए क्या है सर? अजर अमर है। और जन का संततवाही जीवन नदी के प्रवाह की तरह है, जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का सर निर्माण करना होता है। सबसे पहला सर प्रश्न, पाठ का शीर्षक और लेखक का सर नाम बताइए। पाठ का शीर्षक सर लेखक का नाम बताइए। ये कहां से लिया गया है? राष्ट्र के स्वरूप से लिया गया है, राष्ट्र के स्वरूप से लिया गया है। मैंने हजारों बार बताया भाई, लेखक doctor Vasudev Sharan Agarwal sir, Vasudev Sharan Agarwal sir एकदम छापने वाले हैं, आप बस छापते चले जाइएगा। जन का प्रवाह कैसा होता है सर? जन का प्रवाह कैसा होता है? तो जो जन का प्रवाह होता है वो सर जी अनंत होता है। कैसा होता है सर जी? अनंत होता है। बस आंसर है।
भूमि के भूमि के साथ किसने तदात्म प्राप्त किया है? भूमि के साथ किसने तदात्म प्राप्त किया है? बहुत ही सिंपल सर सवाल है। भूमि के साथ किसने तदात्म प्राप्त किया है? तो भूमि के साथ सहस्त्रों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तदात्म प्राप्त किया। तो राष्ट्रीय जन ने सर भूमि के साथ तादात्म प्राप्त किया है। नोटेड एकदम कर लीजिए, नोट कर लीजिएगा भैया, करेजा नोट कर लो भैया। अरे करेजा नोट कर नहीं कर लिए गुरुदेव। जन का जीवन किस तरह है? जन का जीवन नदी के प्रवाह की तरह, एकदम चपुआ ट्रिक है, कहीं से ढूंढना नहीं है, बस ढूंढ के करना है। देखिए यहाँ पे संतत वाही जन का जीवन नदी के प्रवाह की तरह है। स्मार्ट वर्क करना है, हार्ड वर्क के चक्कर में छोड़ दीजिए भैया, हार्ड वर्क आप चक्कर छोड़ दीजिए, क्योंकि कोई मतलब नहीं है सर हार्ड वर्क करने का। अब आपके पास ना टाइम है ना आपको हार्ड वर्क करना है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या, कुछ नहीं करना सर, कुछ नहीं करना, कहीं पे सर ये लाइन खींच देगा एग्जामर चाचा और उसी को सर बढ़ा चढ़ा के लिख देना है। यार इसको तो मैंने बताया हूं ना, कर लेंगे कर लेंगे, ये पेपर एकदम चपुआ वाला है, तैयार करो यार, जो भी मैं पेपर दे रहा हूं एकदम तैयार करो, बाद में मत बोलना गुरुजी। भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है, संस्कृत अथवा में है, वो नहीं आ रहा तो ये करेंगे। निश्चित होने पर भी परिवर्तनशील है और गतिशील है, उसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। वैज्ञानिक आविष्कारों के प्रभाव के कारण उद्भूत नई संस्कृत हलचलों को शाब्दिक रूप देने के लिए भाषा के परंपरागत प्रयोग पर्याप्त नहीं है। इसके लिए नए प्रयोगों की भाव योजनाओं को व्यक्त करने के लिए नए शब्दों की खोज की महत्व क्या है सर जी, आवश्यकता है। सबसे पहले पाठ का शीर्षक, लेखक का नाम। सर अगर यहाँ पे भाषा शब्द आया हुआ है, सर भाषा शब्द आया हुआ है तो ज़ाहिर सी बात है ये कहाँ से लिया गया सर जी, भाषा और आधुनिकता से लिया गया सर। कहाँ से लिया गया सर जी? भाषा और आधुनिकता से लिया गया है। भाषा और आधुनिकता से सर लिया गया है, आधुनिकता, भाषा और आधुनिकता से लिया गया है। लेखक sir professor G Sundar Reddy, professor G Sundar Reddy हैं सर। छापने वाला है, छाप लीजिएगा, पेपर में आएगा, चुपके से कर दीजिएगा, कोई दिक्कत कोई डाउट नहीं सर, कोई डाउट नहीं। अगला है भाषा किसका अटूट अंग है सर? भाषा किसका अटूट अंग है? करने का तरीका सुपर लेवल का है। भाषा स्वयं संस्कृति का अटूट अंग है, भाषा स्वयं संस्कृति का अटूट अंग है। आपको कहीं बाहर से नहीं ढूंढना है, आपको ट्रिक अप्रोच को अप्लाई करके करके आना है। आपका लास्ट डे बचा हुआ है और ये लास्ट डे में आपको चाहिए सर सुपर लेवल का एकदम तैयारी, सुपर लेवल का सब तैयारी स्मार्ट वर्क से करेंगे। हार्ड वर्क सर हमें नहीं अपनाना, बहुत हो गया सर हार्ड वर्क, अब हार्ड वर्क बिल्कुल नहीं सर अपनाना है हमें, क्योंकि अब हमने जो भी करना था कर लिया, अब हमें सर टिप चाहिए सर, पेपर चाहिए एकदम बोर्ड वाला। किसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है भाई साहब? किसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है सर? किसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है? देखिए।
उसकी गति विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। किसकी सर? भाषा की। जो भाषा की गति है, भाषा की गति है, यह विज्ञान की प्रगति के साथ जोड़ी जाती है। देखिए यहाँ पे उसकी गति, उसकी कौन भैया? भाषा की गति। क्लियर है सर? बिल्कुल सर क्लियर है। अगला देखिएगा, सांस्कृतिक हलचलों किसके लिए पर्याप्त नहीं है? सांस्कृतिक हलचलों शब्द कहाँ पे है? सांस्कृतिक हलचलों किसके लिए पर्याप्त नहीं है? तो देखिए यहाँ पे उद्भुत नई सांस्कृतिक हलचलों को शाब्दिक रूप देने के लिए भाषा के परंपरागत प्रयोग पर्याप्त नहीं है। बस यही आपको पूरी पूरी लाइन छाप देना उठा के, और आपको अलग से कुछ भी छापने की ज़रूरत नहीं है सर। पेपर में आएगा एकदम चपुआ वाला जहरीला प्रश्न है सर, छाप देंगे। अगला यहाँ पे है भाषा किसका, तो ये सब हो गया। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, कुछ है ही नहीं है इसमें, कोई दम ही नहीं है सर। आपको क्या करना है, कहीं ये लाइन खींच देगा और वो बोल देगा लिखिए, क्या लिखना है यार, वही छाप देंगे तो एक नंबर देगा, कुछ एक्स्ट्रा लिख देंगे दो नंबर देगा। तो काहे के लिए परेशान हो रहे भैया, काहे के लिए गरेजा परेशान होता है, आप ही बताओ पहले। आप लोग क्यों इतना चिंता कर रहे हो भैया? चिल मारो यार, चिल मारो, आराम से जाओ, चिल मारो, आराम से जाओ, पेपर दे के आओ, टेंशन नहीं लेना है सर। अगला यहाँ पे सब पद्यांश है, कितनी बार मैंने बताया है, दुख की बिछली रजनी भी विकसदा सुख का लोर प्रभात, एक पर्दा या झीला ने छिपाए है जिसमें सुखात, जिसे तुम समझे हो अभिशाप जगत की ज्वालाओं का मूल इस इंस का वह रहस्य वरदान कभी मत जाओ इसको भूल। अब ये किस कहाँ से लिया गया? श्रद्धा मनु से लिया गया, जिसके लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। बस यार ए, इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसको आपको हल करने ला है, वैसे भी मैं इसको करवा दूँगा। देखिए यहाँ पे चार प्रश्न है, क्योंकि यहाँ पे देखिए श्रद्धा शब्द आया हुआ है, इसलिए कवि कौन है सर? जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद सर लिया कहाँ से गया है? श्रद्धा मनु से सर लिया गया है, श्रद्धा मनु से सर लिया गया है। करने का तरीका यार एकदम, रजनी किसका प्रतीक है? दुख का प्रतीक है। रजनी किसका प्रतीक है सर? दुख का प्रतीक है। बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल है। ये सब कर लेना यार, लगा लो अपने क्वेश्चन बैंक में टिक, ये भी लगा लो। सुख भोग खोजने आते सब आए, तुम करने सत्य खोज, जग की मिट्टी के पुतले जन तुम आत्मा के मन के मनोज, जड़ता हिंसा स्पर्धा में चेतना हिंसा, नम्र ओज पशुता का पंकज बना दिया तुमने मानवता का सरोज। सर ये सर कहाँ से लिया गया है? ये सर कहाँ से लिया गया है? तो ये आपका बापू के गीत से लिया गया है और महादेव वर्मा है। ठीक है, अब यहाँ से आपके देखिए प्रश्न बनेंगे, आप इसको छाप दीजिएगा, छाप देंगे ना सर? आप लोग ये बताइए पहले कमेंट करके छाप देंगे कि नहीं? जितने बच्चे एक बार कमेंट करेंगे छाप देंगे कि नहीं? उसके बाद ये आप भैया लेखक का रटो यार, हजार बार मैंने समझाया आपको, यही आपके लेखक के आएँगे। अभी मैं आपको एक स्पेशली जीवन परिचय का अलग से video लेकर आ रहा हूँ, उसको जरूर देखिएगा। कोशिश करेंगे कि जितने भी जीवन परिचय लेखक के कवर करवा दें उसमें, ठीक है ना। Doctor Hazari Prasad Dwivedi, doctor professor Sundar Reddy, doctor APJ Abdul Kalam, तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पेपर में आएगा एकदम छापने वाला है भाई, छाप कराना है, स्किप नहीं करना है, छोड़ना नहीं है, क्योंकि इतना आपके पास ना टाइम है ना मेरे पास टाइम है।
कि आराम से वो करना है, बस छापना है। एक चीज़ विशेष तौर पर ध्यान देना, बोला है अस्सी शब्दों में तो अस्सी शब्दों में आंसर देना है सर। अस्सी शब्दों में बोला है तो अस्सी शब्दों में देना है, आपको सौ, डेढ़ सौ, दो सौ शब्दों में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको इतने शब्दों में जाने की ज़रूरत नहीं है, जितने में बोला है सर उतने में उसका आंसर छापिएगा, बहुत एक्स्ट्रा सर आपको जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद ये मैंने करवा दिया पंचलाइट अथवा बहादुर कहानी का कथावस्तु लिखिए अथवा ध्रुव यात्रा कहानी का उद्देश्य लिखिए, मैंने करवा भी दिया है, नहीं पढ़े तो link in the description box जाके पढ़ लीजिए। स्वपठित खंड काव्य आज ही नीतीश सर से मैंने इसको पढ़वाया है, मैंने पूरा पूरा खंड काव्य पढ़वा दिया है, link in the description box अपने ज़िले के अनुसार आप तैयार कर लीजिएगा, ये कर लेंगे ना, ये कर लेंगे। उसके बाद ये संस्कृत का आपका गद्यांश है, ये वाला एक बार स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ये वाला आप संस्कृत का एक गद्यांश, ये वाला स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है अथवा में, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। ये दोनों महामनावा, महामना और वो संस्कृत भाषा महत्तम से है। फिर यहाँ पे श्लोक है, आप इसको तैयार कर लीजिए। विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परिपीड़ानाय खलस साधो विपरीत, मतलब इसका कुल मिला ये है कि अगर कोई दुष्ट है तो उसकी विद्या किसके लिए होता भैया, हानि के लिए, ठीक है ना। हाँ, धन जो होता है गांजा पीने के लिए, मदाय, और शक्ति किसी को परेशान करने के लिए। लेकिन इसके विपरीत जो सज्जन की विद्या होती है वो ज्ञान के लिए, धन दान के लिए, और सर शक्ति दूसरों की हेल्प करने के लिए, यही है। फिर यहाँ पे अथवा में ये करके आया कर लेंगे। उसके बाद मुहावरे लोकोक्तियां दो नंबर का है, इंपॉर्टेंट है, कर लेना यार। आंखों का तारा होना, नाक में नकेल डालना, सावन हरे न भादो सूखे मक्खन लगाना, आंखों का तारा होना, अति प्रिय होना गुरुजी, अति प्रिय होना, ठीक है ना, ये सब कर लेंगे ना। उसके बाद इस बार एक पेपर में आएगा अपठित गद्यांश। भाई साहब अपठित गद्यांश करने का तरीका आपको मालूम है कि नहीं, एक बार आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैंने समझा भी दिया था। अपठित गद्यांश मैं आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे आंसर दे देते हैं, उसके बाद आप कर लेंगे। सबसे पहले आप गद्यांश को पढ़िएगा, उसके बाद एक क्वेश्चन बना है, चलना किसका किसका स्वभाव है। तो देखिए यहाँ पे चलना किसका किसका स्वभाव है, तो चलना मनुष्य का स्वभाव है, लेकिन किसका किसका पूछा है, तो इसलिए पानी भी चलता है, हवा भी चलता है, समय भी चलता है और मनुष्य भी चलता है। इसलिए यहाँ पे हम बोलेंगे कि मनुष्य का स्वभाव है, पानी का स्वभाव है, हवा का स्वभाव है और समय का स्वभाव है। तो चलना मनुष्य, पानी, हवा, समय, तीनों का क्या सर, चारों का स्वभाव है। अब कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ करिए, चुनिए। श्रवण समर, तो श्रवण मतलब कान होता है, श्रवण मतलब भिक्षु जो भीख मांगते हैं। अंश और अंश, ये अंश का मतलब होता है कंधा और ये अंश, अंश, अंश और अंश हिस्सा होता है। अब यहाँ पे आपको इनकी शब्दों के आपको दो अर्थ लिखना है सर, दो अर्थ लिखना है। एक बार कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए क्या आपको इसका आ रहा है नहीं, एक बार कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए सर इसका आपको आ रहा है नहीं। देखिएगा यहाँ पे आपका अंबर मतलब क्या होता है, वस्त्र और आकाश होता है।
आकाश होता है। चपला मतलब सर क्या होता है? चपला मतलब सर क्या होता है? तो जो चपला मतलब होता है सर जी, चंचल स्वभाव स्त्री, चंचल स्वभाव स्त्री। एंड सर क्या होता है इसका? और सर क्या होता है? बिजली भी होता है, बिजली भी होता है। अगला है सर जी यहाँ पे जड़, जड़ का क्या होता है सर जी? जड़ का क्या होता है सर जी? आधार, आधार, आधार मजबूती, मजू मजबूती, ठीक ना। चलिए, और इसका और क्या हो जाएगा? आश्रय हो जाता है, आश्रय हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपका वाक्यांशों के लिए एक शब्द अनु, अनुकरण करने योग्य अनुकरणीय कहलाता है। वन में रहने वाले को हम लोग वनवासी बोलते हैं। क्या सर बोलते हैं? वनवासी बोला जाता है। फिर दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखना है। महादेवी वर्मा एक विद्वान कवित्री थी, महादेवी वर्मा एक विशुद्धि कवित्री थी, विशुद्धि कवित्री थी। अध्यापक कक्षा में पढ़ा रही हैं, अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तुम मेरे से मत बोलो, तुम मुझसे मत बोलो। मैं लड़के को पढ़ाया हूं, मैं लड़के को पढ़ाया हूं, इसका आपको कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना है। फिर ये आप तैयार कर लीजिएगा रस छंद अलंकार, ये आप तैयार कर लीजिएगा दो दो नंबर का। ये आपको मैं कितनी बार बताया, श्रृंगार रस, शांत रस रट लेंगे, अनुप्रास अलंकार, रूपक अलंकार रट कर जाएंगे, दोहा छंद, सोरठा छंद रट कर जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आप रट के जाइएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका है पत्र लेखन। छात्रवृत्ति हेतु बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक अधिकारी को एक पत्र लेखन लिखिए अथवा अपने गांव की सफाई हेतु संबंधित अधिकारी को एक पत्र लिखिए। छह नंबर का है, आपको मैंने बताया पत्र लिखने का तरीका, मैं आज एक और करवा दूंगा, ठीक है ना, टेंशन नहीं लेने का, कर लीजिए। उसके बाद निबंध लेखन, ये आपका नौ नंबर का है, यहाँ सीधा दिया गया है, आप अपनी भाषा शैली में लिखिए, किसी कॉपी नहीं करना, खुद से जो बना के करना है लिखना है, नंबर मिलेगा। बढ़िया प्रस्तावना डालना है, फिर उसके बारे में लिखिए, लिखना है, जो भी हेडिंग रहेगा, फिर लास्ट में उपसंहार, बस काम खत्म यार, दैट्स इट. यहाँ आप देखिएगा, बाढ़ की समस्या, स्वच्छता, आरक्षण, साहित्य में लोक मंगल की भावना, कृषक यानी कृषि पर आया है। तो ये आपका पेपर रहा हिंदी का भाई 22 फरवरी के लिए, इसको एक बार तैयार करके जाना। जो भी मैंने इसमें क्वेश्चन बताया बहुत इंपॉर्टेंट, मैंने बहुत अच्छे तरीके से इसको समझाया है, हर एक क्वेश्चन को मैंने खोल खोल कर भाई समझाया है। ऐसा मैंने समझाया कि आप अगर क्वेश्चन मिलेगा तो पूरा करके आएंगे, मुझे ये पता है। और ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो यार, शेयर करो, दबा के दबा कर शेयर करो यार सभी के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।